बिस्मिल्ला रुख्मान रुरहीम अस्सलाम अलाइकम सौधी अरफ से लाइफ हुँदी आपके साथ मैं आपको देखा आज की एक अपडेट आपड़ यह है कि बाई पाकस्तानी को लिएक काफी खुशी की खबर आ रही है डाक्टर फैसल की तरफ से जो के मरान खान के मशीर सफर करना है वापसी का तो सौधी रेबिया ने चाहिना कि वैक्सीन तो अकसेप्ट ही नहीं की है तो फाइजर यह एस्टर जैनिका हमें क्या मिलेगी या नहीं मिलेगी तो अभी बाई अलहमदुलिल्ला एक खुशी की खबर सामने आ चुकी है जैसा कि आपको पता है सफर भाई 100% 100% कर सकेंगे पाकस्तान में डक्टर फैसल की तरफ से अभी यह कह दिया गया है कि वो तमाम तर बंदे पहले एस्टर जैनिका पकस्तान में लगाई जा रही थी चाली साल से जायद उमर के बंदों को अभी 18 साल से जिसकी उमर ज्यादा होगी उसको भाई खास जैनिका पाकस्तान में अभी लगवा सकते हैं अगर आपके बाई नजदीक तरीक किसी शहर में अवेलिबल नहीं है तो आप किसी बड़े शहर का रुख कीजिए वहां से जाकर इंफरमेशन लीजिए चुकताई लैब गयरा होगी ऐसे लैबों से इंफरमेशन लीजिए त जब आपको एक वीक का या दो वीक का या पांच दिन का जितने का टाइम मिलेगा उस टाइम के पर जाएए ये एक्स्ट्रा जैनिका भाई अभी पाकस्तान में तमाम तरफ पर देशी भाईयों को लगना शुरू हो चुकी है आप लगवाई ये वो आपके लिए बेस्ट काइन वगरा करना ओगा तो ये तो आप तो आप आतो सकेंगे साओधी रिविया में जब आपने वैक्सिनेशन नहीं भी करवाई होगी लेकिन अगर आप पाई करवा लें या पी पाकस्तान में रहते हुए आपका कम खर्चा होगा और इस आप साओधी रिविया का सफर भ करना होगा उसके इलावा आपको एक सो दो सो पांच सो जितने डालर का यह कहेंगे उतने डालर भी जम्मा करवाने होंगे